नमस्कार, मैं हूं अमित और आप देख रहे हो मेरा YouTube channel dreamcttutor। तो DreamCT TUTOR में आपका स्वागत है। तो आज की जो हमारी टॉपिक है वो है थ्री डी एलिमेंट आप कैसे यूज़ कर सकते हो वीडियो को पायलट की, राइट। तो वीडियो को पायलट की जो, अ, Element 3D आती है उसको मैं आज बताने वाला हूँ कि किस तरह से आप यूज़ में ले सकते हो। एंड then ये थोड़ा Basic है, तो फर्स्ट थोड़ा सा इंट्रोडक्शन ही आप समझ लो कि वो होंगे क्लास। तो इसके बाद मैं इसके बहुत सारे सीरीज़ बनाऊंगा, पार्ट 1 2 3 ऐसे करके मैं जाऊंगा। तो आज का जो मेरा टॉपिक है वो Basic यही है कि थ्री डी एलिमेंट को आप किस तरह से यूज़ में ले सकते हो। तो चलिए सीधा चलते हैं अपने कंप्यूटर में एंड then देखते हैं कि Element 3D कैसे हम लोग यूज़ में लेंगे। तो Element 3D को आपको, अ, सबसे फर्स्ट आपको इंस्टॉल करने पड़ेंगे Element 3D। तो मैं उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से चाहो तो डाउनलोड कर सकते हो। एंड then, uh, simple है, इंस्टॉल करो एंड then आप यूज़ में ले सकते हो Element 3D को। तो अभी मैं क्या करता हूँ, सबसे फर्स्ट आपको थ्री डी एलिमेंट कैसे यूज़ करने वो दिखाता हूँ। तो सबसे फर्स्ट आपको करने क्या है, यहाँ पे एक टेक्स्ट, कोई भी टेक्स्ट लिख दो, लाइक मैंने यहाँ पे लिख दिया DreamCT TUTOR, राइट। तो मैंने कुछ इस तरह से लिख दिया है DreamCT TUTOR। आप चाहो तो फॉन्ट कुछ डिफरेंट ले लो, तो मैं चाहता हूँ थोड़े बोल्ड वाले फॉन्ट यूज़ करूँ, इसमें थोड़े से बोल्ड टेक्स्ट ले रखें कुछ ऐसे, जैसे भी आपको चाहिए होंगे वैसे आप ले लेना। तो मैं थोड़ा सा साइज़ भी इंक्रीज़ कर देता हूँ, यहाँ पे ले लेता हूँ मैं 70, I think काफ़ी है। एंड then ड्रीम सिटी जो मेरे सी एंड then T है, इसको मैं कर लेता हूँ थोड़े से बड़े, no this is fine, okay. तो मैंने कुछ ऐसे लिख दिया DreamCT TUTOR, जो मेरे लोगों का नाम है, तो DreamCT TUTOR हो गए। अब मैं क्या करता हूँ, राइट क्लिक करता हूँ, न्यू में जाता हूँ एंड then एक सॉलिड ले लेता हूँ, राइट। सॉलिड इसलिए क्योंकि इसी के ऊपर अप्लाई होने वाले हैं हमारे Element 3D। तो मैं इसके, इसका नाम रख देता हूँ एलिमेंट, Element 3D, सिंपल सा 3D रख दिया एंड then okay कर दो, फाइन। तो अभी मेरे पास टेक्स्ट भी है एंड then Element 3D भी आ चुके हैं। अब आपको करना क्या है, ये जो मैंने ब्लैक कलर का जो मैंने रखा हुआ है यहाँ पे लेयर, उस पे जाना है इफेक्ट्स पे, यहाँ पे आपको वीडियो को पायलट मिल जाएंगे एंड then यहाँ से आपको सेलेक्ट कर लेना है एलिमेंट को। तो एलिमेंट आप क्लिक कर दो, यहाँ पे कुछ ऐसे बहुत ही नॉर्मल सा है, थोड़ा सा टाइम ज़रूर लेगा, ओके। Element 3D अपने आप को, अ, ओपन करने के लिए थोड़े से टाइम लेती है, तो आप थोड़ा सा वेट कर लो यहाँ पे।
सी अब आप देख सकते हो कि जैसे ही अब ओपन हो जाता है तो आपको यहाँ पे कुछ मिलेंगे, राइट। अब यहाँ पे जैसे बहुत सारी चीज़ें हैं, ग्रुप वन टू थ्री करके भी हम लोग बहुत कुछ बनाते हैं एंड then मैं दिखाऊंगा इन सब का यूज़ कि किस तरह से हम लोग यूज़ में ले सकते हैं। आपको जाना है कस्टम लेयर्स पे चले जाओ, फाइन, एंड then यहाँ पे आपको ले लेना है कस्टम लेयर में जाकर कस्टम टेक्स्ट एंड मास्क, इसको क्लिक कर दो, राइट। एंड then यहाँ पे जो आपको पाथ मिल रहा है ना, यहाँ पे पाथ लेयर वन है, जितने भी आपको चाहिए होंगे उतना आप लेयर्स क्रिएट कर सकते हो। मैं यहाँ से ले लेता हूँ DreamCT tutor. देखो यहाँ पे आपको पिक करने हैं DreamCT tutor, जो टेक्स्ट मैंने लिखे हुए हैं यहाँ पे, उसी को आपको यहाँ पे पिक कर लेना है, राइट। यहाँ से आप चाहो तो मास्क एंड इफेक्ट ले सकते हो, अदरवाइज नहीं भी लोगे तो भी चलेगा, काम करता है। एंड then यहाँ पे चले जाओ सीन सेटअप में, तो आपको इसको लेने के बाद सीधा चले जाना है सीन सेटअप पे। तो सीन सेटअप यहाँ पे आ चुके हैं कुछ ऐसा, राइट। तो यहाँ पे आपको सबसे फर्स्ट अगर आपने थ्री डी सॉफ्टवेयर अगर आपने पढ़ा होएगा या यूज़ किया होएगा कभी, like Blender, Maya, three D Max, whatever जो भी है, उसमें आपको कुछ ऐसे मिलते हैं यहाँ पे व्यू पोर्ट। तो यहाँ पे आपको मिल जाएंगे व्यू पोर्ट्स। यहाँ पे आपको कुछ प्रिमिटिव्स काइंड ऑफ थिंग मिल जाते हैं, लाइक अगर आपको कुछ बनाने हैं तो क्लिक करके आप बना सकते हो, क्यूब, स्फीयर, सिलेंडर, जो भी चाहिए होगा। यहाँ पे आप एक्सट्रूड करना है, एनवायरनमेंट आप ले सकते हो, प्रीसेट्स हैं, एंड then यहाँ पे आपको बहुत सारे थ्री डी एलिमेंट्स मिल जाएंगे। एंड then आप इंस्टॉल भी कर सकते हो, चाहे तो आप इंपोर्ट भी कर सकते हो। एंड then scene, तो मैं थोड़ा सा इसको एक्सप्लेन कर देता हूँ। तो सबसे फर्स्ट आपको क्या करना है, यहाँ पे एक्सट्रूड को क्लिक कर दो। तो जैसे ही आप एक्सट्रूड को क्लिक करोगे ना, तो आपके यहाँ पे आ जाएंगे कुछ इस तरह से टेक्स्ट, ओके। तो लेफ्ट माउस बटन से आप इसको रोटेट कर सकते हो and then middle mouse button press करके आप इसको पैन कर सकते हो या फिर आप इस तरह से मूव कर सकते हो अपने व्यू पोर्ट को, राइट। तो यहाँ पे जो मैंने लिखा था सेम एज इट इज़ यहाँ पे आ चुके हैं आपका DreamCT tutor, right. And then alignment आप देख सकते हो कि थोड़ा सा अलाइनमेंट मेरा जो है वो सेंटर पे है, हमारा जो ग्रिड है उसके ऊपर नहीं है, अलाइनमेंट है नहीं। तो आप क्या करो, यहाँ पे चले जाओ एंड then यहाँ पे जाकर आपको करना क्या होएगा, ट्रांसफॉर्म में चले जाओ एंड then जो आपको अलाइनमेंट दिख रहा है ना, इस अलाइनमेंट को आपको करना क्या है, क्लिक करके आप कर देना यहाँ से बॉटम, राइट। तो जैसे ही आप यहाँ पे अलाइनमेंट जब स्क्रॉल करोगे ना ट्रांसफॉर्म के, तो ट्रांसफॉर्म में आपको मिल जाएगा यहाँ से अलाइनमेंट एंड then आपको सिलेक्ट करना है बॉटम सी, ओके। तो यहाँ पे आप अलाइन कर सकते हो अपने टेक्स्ट को। And then second thing is preset. So सबसे फर्स्ट ये कर लेने के बाद ना आप प्रीसेट पे आ जाओ, बिकॉज ऑफ कि प्रीसेट में आपको देखो क्या क्या प्रॉपर्टीज़ मिलते हैं। एक बेवल मिलेगा, एनवायरनमेंट मिलेगा। एनवायरनमेंट इन द सेंस कि आप H D R images use करते हो रिफ्लेक्शन वगैरह क्रिएट करने के लिए, तो उसके लिए हम लोग यूज़ करते हैं यहाँ पे एनवायरनमेंट। अगर आपने माया या ब्लेंडर या कोई भी थ्री डी सॉफ्टवेयर पड़ी होगी तो उसमें आपको ये एनवायरनमेंट मिलता है, means H D R image के लिए, राइट। तो फर्स्ट मैं जाता हूँ बेवल पे, एंड then bevel पे आप फिजिक्स पे आ जाओ, राइट। तो यहाँ पे आप देख सकते हो आपके पास कुछ यहाँ पे बेवल आपको मिल जाएंगे। एंड then जो बेवल है ना वो टेक्स्ट में काम करते हैं यहाँ पे। तो आप किसी को भी क्लिक करो तो या फिर ड्रैग एंड ड्रॉप कर देना आप इसके ऊपर में, तो आपके यहाँ पे वो जो बेवल स्टाइल है वो अप्लाई हो जाएंगे। तो अब आपको सिलेक्ट करना है कि किस तरह की बेवल आपको चाहिए होंगे यहाँ पे। तो वैसे बेवल को आपको जस्ट ड्रैग एंड ड्रॉप कर देना है इसके ऊपर, एंड then वैसे ही यहाँ पे आपको मिल जाएंगे कुछ ऐसे, सी। तो I think जैसा भी आपको चाहिए होगा आप यहाँ से ड्रैग एंड ड्रॉप करके ले सकते हो, फाइन। तो जैसे मैंने ड्रैग एंड ड्रॉप करके लिया, यहाँ पे आ गया। बट जैसे ही आप ड्रैग एंड ड्रॉप करते हो ना, फिर से अलाइनमेंट गड़बड़ हो जाते हैं। <laughs> I mean, फिर से आपको यहाँ पे क्लिक करके आपको चले जाना है, आपको बॉटम में ही ले लेना है यहाँ पे, सी। तो ये हमारा आ गया यहाँ पे, जैसा भी आपको चाहिए होगा बेवल आप रख सकते हो। उसके बाद मैं चाहता हूँ कि यहाँ पे बेवल हो गया, एनवायरनमेंट है, बट आपको एनवायरनमेंट यहाँ पे पहले क्लिक कर देना, तो आप देख सकते हो आपके एनवायरनमेंट आ गए हैं। एंड then यहाँ से आप चूज़ भी कर सकते हो कि आपको किस तरह के आपको एच डी आर वगैरह इसके ऊपर अप्लाई करना है, कुछ ऐसे, सी। अपने अकॉर्डिंग आप जैसा चाहिए होगा चेंज कर सकते हो H D R, fine. And then materials अगर आपको चाहिए तो वो मटेरियल्स भी आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो, मैं बाद में दिखा देता हूँ मटेरियल्स को, राइट। अब मैं क्या करता हूँ यहाँ पे कि, अ, जैसे यहाँ पे आ गए आपके टेक्सचर, तो आप चाहो तो यहाँ पे सरफेस भी क्रिएट कर सकते हो। तो मैं क्या करता हूँ यहाँ पे क्लिक करता हूँ एंड then plane ले लेता हूँ, सी प्लेन आपके आ गए हैं यहाँ पे। एंड then जो प्लेन है ना उसके साइज़ आप इंक्रीज़ कर दो, सी फाइन। तो बोलने का मतलब है कि आप प्लेन को भी यहाँ पे यूज़ में ले सकते हो कि आपको पता चल जाए कि किस तरह से आपका वर्क कर रहा है यहाँ पे, रिफ्लेक्शन वगैरह आप जो भी यूज़ करने हैं। एंड then even तो आपको अगर आपको रिफ्लेक्शन क्लिक करना है तो यहाँ पे क्लिक करो एंड then यहाँ पे मोड जो आपको दिख रहा है ना वहाँ पे आप मिरर सरफेस कर सकते हो। देखो आपको मिरर सरफेस में भी आपको रिफ्लेक्शन दिखाई देंगे अगर मैं ऐसे करूँ तो, राइट। तो बोलने का मतलब है कि मिरर सरफेस के थ्रू भी आप इस प्लेन को जो है ना उसको आप मॉडिफाई कर सकते हो कुछ ऐसे, ओके। थोड़े से और लार्ज साइज कर लो तो बेटर आपको दिखाई देंगे रिफ्लेक्शन, कुछ ऐसा रिफ्लेक्शन आप ले सकते हो। एंड then अगर आपको इसके ऊपर भी अगर कुछ अप्लाई करने हैं कुछ मटेरियल टेक्सचर तो आप जा सकते हो। अब जैसे यहाँ पे मैं जाता हूँ एंड then आपको जो भी मटेरियल अप्लाई करोगे ड्रैग एंड ड्रॉप करो तो ज़्यादा बेटर आपको दिखेंगे यहाँ पे। लाइक क्रोम जैसे मैंने किया तो क्रोम का रिफ्लेक्शन तो बहुत ही ज़्यादा होता है, ओके। तो जैसा भी आपको चाहिए होगा जस्ट ड्रैग एंड ड्रॉप करके आप ले सकते हो यहाँ पे, see simply just drag and drop करो एंड then आप चेक कर सकते हो इसके ऊपर में कि किस तरह का आपका रिफ्लेक्शन क्रिएट हो रहा है, फाइन। तो सिंपली जैसा चाहिए आप ले सकते हो, ग्लास, क्रोम, ब्लैक, जो चाहिए जैसा चाहिए आप यहाँ से क्रिएट कर सकते हो। ओके, तो रिफ्लेक्शन लेना है तो मान लो ऐसे ही मैंने रिफ्लेक्शन ले लिया है, फाइन। तो रिफ्लेक्शन भी यहाँ पे आ चुके हैं। अगर आपको रिफ्लेक्शन नहीं चाहिए एंड then आप हाइड करना चाहते हो रिफ्लेक्शन को यहाँ पे, तो आप सिंपल सा यहाँ पे भी जाकर रिफ्लेक्शन को हाइड कर सकते हो, राइट। जैसे कि मैं यहाँ पे सरफेस ऑप्शन में गया एंड then यहाँ पे यहाँ पे आप जाकर देख सकते हो, तो कुछ इस तरह से आप ले सकते हो। यहाँ पे अगर आपको प्लेन चाहिए तो आप ले सकते हो, फाइन। तो बोलने का मतलब है कि यहाँ से मैं मटेरियल भी ले पा रहा हूँ, यहाँ से आप बेवल कर सकते हो, एनवायरनमेंट भी आप चेक कर सकते हो, जैसा भी आपको चाहिए होगा वैसा आप ले सकते हो। एंड then अगर प्लेन में जाकर आपको अगर क्रोम में जाकर कोई चेंजेस करने हैं तो आप यहाँ पे भी जाकर चेंजेस कर सकते हो, फाइन। जो भी आपको चेंजेस करने हैं यहाँ से आप कर सकते हो, कलर वलर सारे चेंज कर सकते हो यहाँ से। तो कुछ इस तरह से हम लोगों ने यहाँ पे मतलब चेंजेस करने हैं तो आप कर सकते हो, ओके। एंड then यहाँ पे आपको बहुत सारे थ्री डी एलिमेंट्स भी मिल जाते हैं जो हम लोग आगे चल के देखने वाले हैं कि किस तरह से हम लोग थ्री डी जो हमारे पास यहाँ पे ऑब्जेक्ट्स हैं उसको हम लोग किस तरह से हम लोग वर्क में लेंगे, ओके। तो ये नेक्स्ट वीडियोस में हम लोग देखने वाले हैं, कवर करने वाले हैं। बट अभी के लिए जो मैंने यहाँ पे बना रखा है थ्री डी वो कुछ इस तरह से है। अब जब हो जाए सारा काम, आपको यहाँ पे जो भी आपको चेंजेस करने हैं, जो भी लेने हैं हो जाए, तो आप ओके को क्लिक कर दो, फाइन। अब आप यहाँ पे देख सकते हो कि आपका यहाँ पे दो दो टेक्स्ट है, तो आपको ये टेक्स्ट डिलीट मत करना, आप इसको हाइड कर दो, फाइन। तो आपके पास यहाँ पे एक आ जाएगी टेक्स्ट जो मैंने यहाँ पे बना रखे थे इसके ऊपर में, राइट। अब आप एक काम और भी कर सकते हो कि आप राइट क्लिक करो, तो राइट क्लिक करो, न्यू में जाओ एंड then आप यहाँ पे ले लो, यहाँ पे कैमरा ले लो। कैमरा में जब भी आप जाओगे ना तो बेटर है कि आप फिफ्टी एम एम कैमरा ज़्यादातर यूज़ होते हैं, thirty five to fifty M M, and then okay को क्लिक कर दो। तो यहाँ पे आपको एक कैमरा भी आ चुके हैं, आप चाहो तो कैमरा को भी आप एनिमेट कर सकते हो, यहाँ पे एनिमेशन के लिए ले सकते हो कैमरा को। मैं यहाँ पे जाऊँगा ट्रांसफॉर्म एंड then यहाँ पे आप कैमरा के थ्रू सारे चेंजेस आप कर सकते हो यहाँ पे, फाइन। जैसा भी आपको चाहिए थोड़ा सा आप यहाँ पे जाकर ले सकते हो, जैसा भी आपको चाहिए होंगे, फाइन। कुछ ऐसा पोजीशन, रोटेशन, तो सारे कैमरा के थ्रू आप लिया जा सकता है ऐसे। तो आप चाहो तो यहाँ पे लाइट भी ले सकते हो, तो न्यू में जाओ एंड then यहाँ पे आप लाइट ले लो, जैसा भी चाहिए, parallel light, spot light, point light, तो जैसा भी चाहिए होंगे वैसे लाइट आप यहाँ पे क्रिएट कर सकते हो अपने अकॉर्डिंग, आपको जैसा लाइट चाहिए आप ले सकते हो, फाइन। जैसा भी लाइट चाहिए, जहाँ पे भी लाइट चाहिए वहाँ आप मूव करा सकते हो एंड then ले सकते हो, फाइन। तो ये चीज़ है।
तो मैंने कुछ ऐसे ले रखे हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है यहाँ पे। तो मैंने यहाँ पे कुछ इस तरह से मैंने ले रखा है। एंड then आप चाहो तो आ, इस DreamCT tutor का ये हमारा थ्री डी यहाँ पे कुछ इस तरह से आ चुके हैं। एंड then आप चाहो तो एनिमेट कर सकते हो कि मैं यहाँ पे गया कैमरा पे एंड then यहाँ पे मैं एनिमेट कर लेता हूँ, जैसा भी मुझे चाहिए होगा वैसा मैं एनिमेट कर लेता हूँ। फाइन, तो मान लो मैं यहाँ पे फर्स्ट यहाँ पे रखता हूँ एंड then यहाँ पे मैं position and then point of interest दोनों को ही ले लेता हूँ। एंड then थोड़े से आगे जाकर मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे सिंपली जैसा भी आपको चाहिए होगा वैसा आप ले लो यहाँ से। एंड then थोड़े से मैं जूम भी कर लेता हूँ यहाँ पे, सी थोड़ा सा रोटेशन, ओके, एंड then थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ। तो ये टेक्स्ट एनिमेशन के लिए बहुत बेस्ट है अगर आपको चाहिए। रिफ्लेक्शन बहुत ज़्यादा है, आप चाहो तो कम कर सकते हो अपने हिसाब से, रिफ्लेक्शन वगैरह जैसा चाहिए आप वैसा ले सकते हो। फाइन, सी तो अभी जो हमारा एनिमेशन है कुछ मैंने ऐसे कर रखे हैं। फाइन, बोलने का मतलब है कि कुछ इस तरह से आप एनिमेट कर सकते हो अपना जो भी आपने बना रखा है। अगेन अगर आपको मान लो रिफ्लेक्शन बहुत ज़्यादा लग रहा है एंड then फिर से आप चाहते हो कि इसके ऊपर कुछ वर्क करना चाहते हो कि नहीं मुझे कुछ ज़्यादा ही लग रहे हैं यहाँ पे, तो Element 3D को जाओ, सेटअप में जाओ, राइट, एंड then यहाँ से जाकर आप चाहो तो वहाँ से कम्प्लीटली आप हटा सकते हो जो आपने ले रखे हैं यहाँ पे रिफ्लेक्शन, उसकी जगह में थोड़ा सा कम वाले जो रिफ्लेक्शन है वो ले सकते हो। फाइन, तो जैसा चाहिए होगा वैसा आप रिफ्लेक्शन कर सकते हो कुछ ऐसे। फाइन, तो कम्प्लीटली आपके ऊपर है कि आप किस तरह का यहाँ पे करना चाहते हो रिफ्लेक्शन। सी आप देख सकते हो मैट रिफ्लेक्शन है, मैट अल्फ़ा है, तो जैसा आपको चाहिए होगा वैसा आप यहाँ पे लेके जा सकते हो। तो यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाएगा जो भी चेंजेस हैं वो आपको यहाँ पे देखने मिल जाएंगे, राइट, कुछ ऐसा। तो ये ज़्यादा बेटर दिख रहे हैं compare to previous one. See ऐसे करके जाकर ये हमारा एनिमेशन ऐसा है। एंड then even दो अगर आप चाहो तो पॉइंट लाइट को आप अपने अकॉर्डिंगली जैसा चाहिए होगा वैसा आप एनिमेट कर सकते हो। फाइन, कुछ ऐसे। तो मैं क्या करता हूँ यहाँ पे पैरेलल लाइट की जगह पॉइंट लाइट कलर मैंने चेंज कर दिया। एंड then आप चाहो तो इसको थोड़ा एनिमेट कर सकते हो कि मैं यहाँ पे रखता हूँ फर्स्ट पोजीशन, ओके, तो मैं इसके पोजीशन को फर्स्ट यहाँ पे रखता हूँ, ओके, पोजीशन है, पॉइंट लाइट के पोजीशन को आपको क्लिक कर देना है एंड then थोड़ा सा मूव करा दो इधर से उधर, राइट, जहाँ से जहाँ तक आपको चाहिए होगा करा देना। सी कुछ ऐसा। फाइन। तो बोलने का मतलब है कि कुछ इस तरह से आप कंप्लीटली आप बना सकते हो जैसा भी आपको चाहिए होगा। थोड़े से अगर आपको और भी बेटर तरीके से अगर कुछ करना है तो Element 3D में आप यहाँ पे आ जाओ एंड then यहाँ पे थोड़ा सा नीचे में मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे रेंडर सेटिंग में चले जाना एंड then render setting में आपको चले जाना। यहाँ पे सबसे फर्स्ट एम्बिएंट ऑक्लूजन में आप चले जाओ यहाँ पे, राइट। एंड then यहाँ पे एस ओ एस की जगह में रे ट्रेसिंग ले लो तो ज़्यादा बेटर क्वालिटी आपको मिलेंगे यहाँ पे। ओके, तो यहाँ पे इनेबल कर दो अगर आपको लेने हैं तो, एंड then रे ट्रेस आपको ले लेने हैं, दोनों इनेबल ए ओ कर दो। ए ओ जनरली हम लोग करते हैं जब मल्-, जब हम लोग मल्टी पासेस निकालते हैं उसके लिए हम लोग ए ओस वगैरह यूज़ करते हैं, बट मैं अभी के लिए भी मैं कर देता हूँ इस चीज़ को इनेबल। एंड then आप आ जाओ यहाँ पे आउटपुट में, आप आकर यहाँ पे आउटपुट में क्या करो, यहाँ पे जाकर आप ले सकते हो फुल रेंडर, क्वालिटी तो बेटर है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। बट हाँ, आप यहाँ पे क्या करो, अगर आपको क्वालिटी ज़्यादा बेटर चाहिए होंगे तो आप सैम्पलिंग को 1816 में कर दो तो थोड़ा सा better and sharp and then आपको बहुत ही क्रिस्प काइंड ऑफ आउटपुट मिलेंगे यहाँ पे, तो आप उसको इंक्रीज़ कर सकते हो। एंड then uh, और कुछ चेंजेस करने नहीं है, तो इतने काफ़ी है आपको यहाँ पे करने के लिए। तो ये काम आप कर लेना फर्स्ट एंड then click कर दो इनहांस यहाँ पे मल्टीजम। ओके, तो इसे भी आपको थोड़ा सा इन्हांस कर सकते हो, क्लिक कर दो यहाँ पे, तो इसको यहाँ पे जो हमारा इनहांस मल्टी मल्टी सैम है उसको भी इनेबल आप कर सकते हो, तो आपको और भी ज़्यादा क्रिस्प मिलेंगे, राइट, कुछ इस तरह से। तो बोलने का मतलब है कि कुछ इस तरह से आप बना सकते हो अपने कंप्लीट, अगर लोगो एनिमेशन कराने हैं या कुछ भी कराने हैं वो भी कर सकते हो। एंड then even तो अगर आप बैकग्राउंड भी क्रिएट करना चाहो तो आप बैकग्राउंड में भी जाकर आप ले सकते हो कि यहाँ पे मैंने ओके सॉलिड कलर ले लिया, मैंने लाइक वाइट कलर ले लिया यहाँ पे। ओके सी बैकग्राउंड में ले लो आप, तो कुछ इस तरह से भी आप ले सकते हो, बैकग्राउंड को कम्प्लीटली वाइट रख सकते हो। एंड then even दो आप चाहो तो बैकग्राउंड को आप यहाँ से जाकर आप ले लो। एंड then यहाँ पे आप चाहो तो यहाँ पे रैंप कलर भी ले सकते हो। तो सिंपली आप क्या करो, यहाँ पे रैंप ले लेना, ग्रेडियंट रैंप जो आपको मिलते हैं उसको ड्रैग एंड ड्रॉप कर दो यहाँ पे। सी, तो ग्रेडियंट रैंप में भी बहुत ही खूबसूरत आपको दिखाई देंगे कुछ इस तरह से। एंड then आप चाहो तो कलर चेंज कर सकते हो, जैसा भी आपको कलर चाहिए होंगे वो कलर आप पिक कर सकते हो यहाँ से। लाइक अगर मैं यहाँ पे गया, यहाँ से थोड़ा सा डार्क कलर ले लेता हूँ, ऐसे लाइट कलर ले लेता हूँ कुछ यहाँ से, तो आप देख सकते हो कि कम्प्लीटली चेंज हो गए हैं यहाँ पे, राइट। एंड then यहाँ पे आपको कौन सा चाहिए, रेडियल चाहिए या लीनियर चाहिए, अपने अकॉर्डिंग आप देख लो। एंड then centre भी आपको एडजस्ट कर सकते हो आप, फाइन, कि आपको कहाँ पे चाहिए, यहाँ से चाहिए तो यहाँ से आप रेडियल भी ले सकते हो कुछ ऐसे। एंड then कर लो यहाँ पे, फाइन। एंड then invert करना है because of radial मेरा लग रहा है कि थोड़ा सा डिफरेंट है, तो आप यहाँ पे चेंज भी कर सकते हो। तो कुछ इस तरह से आप ले सकते हो, जैसा भी आपको चाहिए होगा वैसा आप कम्प्लीटली चेंज कर सकते हो, जैसे भी आपको चाहिए वैसे कलर आप यहाँ पे कलर कॉम्बिनेशन लो, वर्क में लो, एंड then अपने लोगो वगैरह डिज़ाइन कर सकते हो कुछ ऐसा, फाइन। सी कुछ इस तरह से। तो बोलने का मतलब है कि ये हमारा बहुत ही Basic था, बहुत ही Basic Element 3D को मैंने बताया है कि किस तरह से आप बना सकते हो। तो ये था हमारा Basic Element 3D की किस तरह से आप यूज़ में ले सकते हो Element 3D को। पार्ट टू में मैं दिखाऊंगा थोड़ा सा एडवांस वर्जन Element 3D के। I hope कि आज की क्लास आपको अच्छी लगी होगी और आपने कुछ नया सीखा होगा। तो Element 3D से आप बहुत अच्छी चीज़ें बना सकते हो, कॉम्पोजिटिंग कर सकते हो, मैच मूविंग कर सकते हो, एंड then 3D elements को आप अपने प्रोजेक्ट असाइनमेंट्स में आप ऐड कर सकते हो, अपने पोर्टफोलियो में ऐड कर सकते हो, एंड then अपने पोर्टफोलियो को और भी इन्हांस कर सकते हो। तो ये था हमारा आज का टॉपिक Element 3D के ऊपर में, जो कि Basic था, पार्ट वन थे ये। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें, एंड then अपना प्यार इसी तरह से बरकरार रखें। मिलते हैं हम लोग After Effects के न्यू वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, टेक केयर।